आज मैं आपको ब्रेट पीजा बनाना बता रही हूँ जिसके लिए मैंने दो अंडे ली हूँ यह कुटी हुई लाल मिर्च है अगर आपके पास यह ना हो तो आप पिसीवी लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं यह हरी मिर्ची है एक अदद बारी कटी हुई यह फीकी वाली हरी मिर्च मैंने ली हूँ अगर आपको यह नहीं डालना है तो आप तीकी वाली छोटी हरी मिर्ची डाल सकते हैं नमक है अजबे जाइका और बारी कटी हुई कोत्मीर है और यह मैंने ब्रेट स्लाइस ली हूँ पांच अदद और यह चीज है चीज आपकी मर्जी है अगर आपको डालना है तो डाले नहीं डालना है तो कोई बात देंगे चले अब हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम ब्रेट को इस तरीके से किनारे निकाल देंगे यहाब ब्रेट के किनारे निकालगे और इस तरीके से छोटे छोटे पीस में काटगे इस तरीके से आपने इसको छोटे-छोटे पीस काट लिए मैं जब तक है यह और पीस भी कट करती हूँ यह देखें यह जो दो अंडे है उसमें से अंडे की जो हम जर्दी है वह अलग कर देंगे और सफीदी अलग कर देंगे इसक्वान लिए झालग कर दोटेंगे यहाँ अंडें लिए पूछक अंडेंगे जोटब देंगे हैं पीस पंसाज़े हैं यह मलेगे जोटबस्टी आफखेंगे हाँ यह बहुत ही अच्छा बनता है आप इसे बनाएंगे तो आपको जरूर पसंद आएगा अपनी इस तरीके से इसको अलग करती है अब जो है तो आपनी क्या करना है आप इससे भी इसको बीट कर सकते हैं और यह टाइम जादा लेगा मैंने इसके लिए बीटर ली हूँ आपको मैं बीटर से करके बताती हूँ और आप इससे भी कर सकते हैं एतो जीजय चाने देजिता ुदुकी यज यए्टÝ कि आपने इसके को कि बीट करें जब आप इसे खुब अच्छा बीट कर लेंगे आप देखें यह प्याला आप उल्टा भी करोगे तो यह नहीं गिरेगा यह देखें अभी इसमें आप हमने क्या करेंगे एक चुटकी नमक डाल देंगे दो अंड़ा है दो चुटकी आपने नमक डाल दें और यह जो हमने जर्दी रखे थे अलग से इसको थोड़ा सा पहले आप बीट कर लें और वो जर्दी को इसमें मिक्स कर दें यह देखेंगे यह सबस्वाद कर दोजिवा हम पतार स्वेश जर्दीक है, यह जिवे लें इसे हंगे तो रिषभा शाई कि मुष्या, समें आप पूरा कर देखे आपा यह देखे हमारा फ्राइपेन खुब अच्छा गरम हो गया है आप इसे तवे पर भी बना सकते हैं मगर मैं आपको फ्राइपेन में बनाने का बता रही है यह हमारा तेल अच्छा गरम हो गया है अभी इसमें हम इसको डाल देंगे डाल कर इसे आप थोड़ा सा फैल आदे अच्छे से और आज चूले की जादा फास्ट बिल्कुल नहीं रखना वह स्लो आज पर आपको इसको बनाना है अभी इसके उपर आपने कुटी हुई लाल मिर्च थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दें इस तरीके से और जो हमने ब्रेट के तुकड़े कट किये थे उसको हम इसके उपर इस तरीके से डाल देंगे इसके उपर इस तरीके से आप इसको डाल दें ज्यादा मत डालिए अगर जो चिपक गए वो ठीक है जो नहीं चिपकेंगे कोई बात नहीं आप इस तरीके से उसको डाल दें डालने के बाद में आप इसको इस तरीके से दबा दें ताकि वो अच्छे से चिपक जाए यह देखें इस तरीके से आपने इसको चिपका दे खुब अच्छे से चिपक जाए यह इस तरीके से आपने इसको चिपका दे चिपकाने के बाद में आपने फिर इसके उपर एक चुटकी नमक डालना है क्योंकि हमने जो ब्रेट लिये थे ब्रेट के उपर थोड़ा सा नमक आएगा तो और अच्छा लगेगा बहुत धीमी आज पर आपको बनाना है इसको इब्रेट खुब अच्छे से इसमें चिपक गए अब साइट से हम थोड़ा देखेंगे कि यह नीचे से पग गया है या नहीं यह हमारा ब्रेट पीजा अब इसको हम दीरे से बहुत ही एत्याद से पलटेंगे अपनी इसको इस तरीके से एक पलेट लेंगे और प्लेट के उपर अपनी इस तरीके से कप्रा रख देंगे और इसको समाल कर इस तरीके से पलटे यह देखें अभी जो है तो इसको एक सेकेंड के लिए आप साइड में रखेंगे थोड़ा सा आपने टेल डाल दें हरी मिर्च डाल दें तोड़ीती कुटी में लाल में चुट डाल दें टोड़ा सा गुरियंट डाल के सुभूड़ास आपने टॉस करने के बाद में यह हमारा आमलेट है उसको हम इस तरीके से इसमें उतार देंगे ऐसं बिलकुल आपका ज़ा बेड पीजा बोले या ब्रेट आमलेट फीजा बोले यह तयार है हुआ हुआ है आज बहुत दीमी रखना है इसको आज तेज नहीं करना है अज बस एक मिनट और जादा नहीं एक से दो मिनट में यह तैयार हो जाएगा यह देखें अभी इसके ओपर आप इस तरीके से चीज डाल दें जादा पसंद है आप जादा डालें कम पसंद है कम डालें यह आपका ब्रेट पीजा अमलेट तैयार है आप इसे बनाएं और खाएं बच्चों के लिए लंच बॉक्स में दे इसकूल जाते हैं बच्चे सुबह नाश्टे में आप बना के दे दे आप भी काएं जादा चीज पसंद करते हैं बच्चे आप जादा डालें यह देखें इसको आप इस तरीके से कट करें पीजा की तरह यह देखें माशाला कितना अच्छा बनाएं आप इसे बनाएं और मुझे बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कॉमेंट्स वॉक्स में मुझे जरूर बताएं कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी अल्लाह अफीज